नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों आज की इस video में हम आपको बहुत ही अच्छी जानकारी देने वाले हैं। प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को आप एंड तक देखिए ताकि आप इसे ठीक से समझ सकें और इसका लाभ ले सकें। दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि भारत के अंदर 2003 के बाद से pension जो है वो बंद कर दी गई है। दोस्तों आपको पता ही होगा कि जो भी सरकारी कर्मचारी थे उन्हें pension दी जाती थी रिटायरमेंट के बाद, लेकिन अब उनको भी pension नहीं मिलती, यानी कि 2003 के बाद जितने भी लोग भर्ती हुए हैं उनको pension अब बंद कर दी गई है। उसके साथ साथ ही प्राइवेट कर्मचारी भी अपना पीएफ कटवाते हैं और उन्हें अभी यहाँ पर pension मिलती है अगर वो पीएफ कटवाते हैं तो, लेकिन वो भी बहुत कम मिलती है, यानी कि नाम मात्र की मिलती है। तो दोस्तों भारत सरकार ने अब इसके ऊपर ध्यान दिया और आप सभी के लिए pension को दोबारा चालू करने की तरफ कदम बढ़ा दिया और सभी के लिए एक स्कीम लेकर आई है गवर्नमेंट। तो वो स्कीम क्या है, उसके अंदर आप कैसे लाभ ले सकेंगे, इस video में हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। तो दोस्तों इस स्कीम का नाम है Atal Pension Yojana, जैसे कि आप सभी जानते होंगे। लेकिन इस योजना में लाभ कैसे लें, किस तरह से आपको इसका फ़ायदा मिल सकता है, ये आप बहुत ही कम लोग जानते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो को आप देखते रहिए ताकि आप इसे ठीक से समझ सकें। दोस्तों Atal Pension Yojana को लागू करने का यही मकसद था कि अब जो pension प्लान जो बंद हो चुका है या pension जो अब नहीं मिलती वो सभी लोगों को दोबारा से चालू की जाए, क्योंकि जब वो बुढ़े हों या बुजुर्ग हों तो उनको अपने हाथ में कुछ खर्चा उनका हर महीने मिलता रहे। तो दोस्तों इसी को देखते हुए Atal Pension Yojana को लागू किया गया। अब इस योजना के अंदर क्या है, कैसे आप इसको ले सकते हैं, कैसे इसमें लाभ मिल सकता है, सब डिटेल में हम आपको इस वीडियो के अंदर बताएंगे। तो दोस्तों एक एप्लीकेशन है, इसका लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया है, इसे आप वहाँ से इंस्टॉल कर सकते हैं। लेकिन इसके अंदर क्या चीज़ है वो मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। दोस्तों यहाँ पर आपको Atal Pension Yojana से जुड़ी सारी बारीकियाँ मिल जाएगी, सारे सवालों के जवाब आपको यहाँ पर मिल जाएंगे। लेकिन यहाँ पर मैं आपको डिटेल में एक बार समझाने की भी कोशिश कर देता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपको यहाँ एक ऑप्शन दिख रहा है Atal Pension Yojana क्या है। तो दोस्तों Atal Pension Yojana जैसे कि मैंने आपको बताया कि सभी लोग यहाँ पर pension ले सकते हैं, इस स्कीम को चालू कर सकते हैं। कितनी pension चाहिए, कितना आपको पैसा आगे जाके लेना है, वो आप यहाँ पर खुद ही सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बारे में मैं आपको आगे video में बताऊँगा। दोस्तों यहाँ पर दूसरा ऑप्शन है किसके लिए है Atal Pension Yojana. तो दोस्तों ये Atal Pension Yojana सभी भारत के नागरिकों के लिए है जिनकी उम्र 18 से 40 साल की है, वो सभी लोग यहाँ पर Atal Pension Yojana ले सकते हैं। ठीक है, उसके बाद उम्र सीमा क्या है, तो उम्र सीमा जैसे कि मैंने आपको बताया कि 18 से 40 साल के लोगों को यहाँ पर इसके अंदर आवेदन करने की छूट है। उसके अलावा अगर आपकी 41 साल उम्र हो जाती है तो आपको यहाँ पर नहीं आप अप्लाई कर पाएंगे। तो 18 से 40 साल की अगर आपकी उम्र है तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। अब बात करते हैं कितनी pension मिलेगी। तो दोस्तों यहाँ पर 1000 से लेकर आप 5000 तक की pension के लिए आप आवेदन कर सकते हैं। ये आपके ऊपर है कि आप हर महीने 2000 pension चाहते हैं, 3000 चाहते हैं या हर महीने आपको 5000 pension लेनी है। तो हम आपको यही बता बताएंगे या सलाह देंगे कि आप 5000 का प्लान लेके चलिए। दोस्तों बहुत ही मामूली सा यहाँ पर आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। जैसे कि आप जानते होंगे कि pension scheme, चाहे वो प्राइवेट हो चाहे सरकारी pension हो, उसके अंदर भी सैलरी में से कुछ अंश काटा जाता था, जब भी जाकर रिटायरमेंट के बाद हमें pension लागू की जाती थी। तो उसी तरह से यहाँ पर भी कुछ अंश हमें यहाँ पर कटवाना पड़ेगा, पैसे यहाँ पर काटने पड़ेंगे, अपने जमा करने पड़ेंगे, तो तभी हमारी pension यहाँ पर मिलेगी और साठ साल की उम्र के बाद यहाँ पर हमारी pension चालू हो जाएगी। अब बात करते हैं कि आपको कितना पैसा कटवाना पड़ेगा कि आपको pension मिले। तो उसके लिए हमें करना क्या है, सिंपली मैं आपको एक तरीका बताता हूँ। आप अपने गूगल ब्राउज़र पर आपको यहाँ पर जाना होगा और यहाँ पर आप लिखिए Atal pension Yojana calculator. Simply आपको Atal pension Yojana calculator calculator लिख देना है और मैं आपको ये बोलूँगा कि आप ये हिंदी में ही लिखने की कोशिश कीजिए, क्योंकि ये वाला जो कैलकुलेटर है ये बहुत ही ईजी कैलकुलेटर है और दूसरे कैलकुलेटर में आप थोड़े कंफ्यूज हो सकते हैं। तो इस कैलकुलेटर पर हम क्लिक कर देते हैं, जो आपको पहले नंबर का ऑप्शन दिख रहा है। अब यहाँ पर करना क्या है, देखिए यहाँ पर सिंपली ये कैलकुलेटर का एक ऑप्शन यहाँ पर आ गया है। अब यहाँ पर पहले नंबर पे जो ऑप्शन दिया है कि अगर मान लीजिए आज आपकी उम्र 18 साल है और अगर आप मंथली हज़ार रुपये की pension चाहते हैं तो आपको हर महीने कितना पैसा अपना कटवाना पड़ेगा या जमा करना पड़ेगा। तो जैसे आप यहाँ पर कैलकुलेट पे क्लिक करेंगे तो देखिए नीचे एक ऑप्शन आ जाएगा, हर महीने आपको बयालीस रुपये, मात्र बयालीस रुपये आपने कटवाने पड़ेंगे। ये ऑटोमेटिक आपके अकाउंट से कटते रहेंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा। तो अगर आप हर महीने बयालीस रुपये कटवाएंगे या कटेंगे तो आपको साठ साल की उम्र के बाद आपको हज़ार रुपये pension मिलेगी, लेकिन हज़ार रुपये बहुत कम है दोस्तों। तो मान लीजिए आप पाँच हज़ार की pension यहाँ पर चालू करवाना चाहते हैं तो यहाँ पर हम क्लिक करके पाँच हज़ार सेलेक्ट कर लेते हैं। अब देखिए पाँच हज़ार की pension अगर आप चाहते हैं और अगर आज आपकी उम्र अट्ठारह साल है तो उसमें आपको हर महीने कितना पैसा अपना इन्वेस्ट करना पड़ेगा या प्रीमियम देना पड़ेगा। तो उसके लिए देखिए आपको यहाँ पर दो सौ दस रुपये हर महीने जो है वो आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा। दो सौ दस रुपये बयालीस साल तक, यानी कि साठ साल की उम्र तक आपको दो सौ दस रुपये हर महीने जमा करने पड़ेंगे, तब जाके आपके जो pension, जो टोटल कंट्रीब्यूशन एक लाख पाँच हज़ार आठ सौ चालीस रुपये जमा होंगे। यानी कि साठ साल के बाद आपकी जो pension बनेगी वो पाँच हज़ार रुपये आपको हर महीने मिलते रहेंगे, सिर्फ दो सौ दस रुपये जमा करने पर, अगर आपकी उम्र आज अट्ठारह साल की है। दोस्तों ये जमा कंट्रीब्यूशन क्या है इसके बारे में मैं अभी आपको आगे बताऊँगा, तो प्लीज़ आप बने रहिए। अब चलिए बात करते हैं कि मान लीजिए आज आपकी उम्र पैंतीस साल है, तो हम इसे यहाँ पर पैंतीस कर लेते हैं। ठीक है, हमने यहाँ पर पैंतीस कर लिया और आप पाँच हज़ार रुपये pension चाहते हैं साठ साल के बाद, तो आप सिंपल यहाँ कैलकुलेट के लाल बटन पर क्लिक कीजिए। उसके बाद देखिए यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि आपको मंथली इन्वेस्ट जो करना है वो नौ सौ दो रुपये आपको करना है पच्चीस साल के लिए, यानी कि साठ साल की उम्र तक आपको इन्वेस्ट करना है। तो पच्चीस साल के लिए आपको इन्वेस्ट करना पड़ेगा नौ सौ दो रुपये हर महीने, जो कि आपके बैंक में सीधे कटते चले जाएंगे। और जो आपका टोटल कंट्रीब्यूशन होगा वो दो लाख सत्तर हज़ार छः सौ रुपये होगा। दो लाख सत्तर हज़ार छः सौ रुपये जो आपके टोटल जमा हो जाएंगे। ये टोटल कंट्रीब्यूशन दोस्तों क्या है, तो ये कंट्रीब्यूशन जब मान लीजिए आपने ये आ, किसी ने भी ये pension scheme चालू करवा ली और उनकी उम्र अगर पहले ही हो जाती है, साठ साल से अगर पहले हो जाती है, तो ये जो टोटल जमा रुपया है ये उनके नॉमिनी को दे दिया जाता है। यही टोटल कंट्रीब्यूशन है। तो ये पूरा पैसा उनके नॉमिनी को दे दिया जाता है, प्लस उनकी वाइफ को या उनके हस्बैंड जो भी है तो उनको pension भी लागू हो जाती है, साठ साल के बाद pension भी मिलती रहती है। तो इस तरह से यहाँ पर आप अपनी उम्र के हिसाब से अपना कैलकुलेट कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा कैलकुलेटर है। आपको यहाँ पर आपके डाउट क्लियर हो जाएंगे कि आज की डेट में आपको कितना पैसा हर महीने इन्वेस्ट करना पड़ेगा। अब बात करते हैं कि इस pension Yojana को आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं, यानी कि किस तरह से आप ले सकते हैं। तो दोस्तों, इसके लिए आपको अपने बैंक अकाउंट में जा बैंक में जाना पड़ेगा और बैंक में जाने के लिए आप बैंक में जाकर आप इस योजना के लिए आपको बोलना पड़ेगा लागू करवाने के लिए। तो आपको बैंक से एक फॉर्म दिया जाएगा, उस फॉर्म को आपको भरना पड़ेगा। जो भी डॉक्यूमेंट आपसे मांगे जाते हैं वो आपको वहाँ पर जमा करने पड़ेंगे और आपको ये pension बैंक में चालू कर दी जाएगी और इसका लाभ आपको मिलने लगेगा। यानी कि आपके बैंक में हर महीने जो भी आपका जो इन्वेस्ट का जो रुपया है वो कटता रहेगा हर महीने और साठ साल की उम्र के बाद आपको जो भी आपने pension scheme का प्लान जो भी आपने लिए चुना है, एक हज़ार, दो हज़ार या पाँच हज़ार, वो रुपये आपको हर महीने मिलने लगेंगे साठ साल की उम्र के बाद। तो दोस्तों, ये pension Yojana बहुत ही खास है, ये सभी लोगों को लेना चाहिए, इसका लाभ लेना चाहिए। मान लीजिए अगर आप, और हाँ, एक बात ध्यान आपको रखनी है कि अगर आप का पीएफ कट रहा है, चाहे आप सरकारी कर्मचारी चाहे प्राइवेट, अगर आपका पीएफ कट रहा है तो आप इस योजना को नहीं ले पाएंगे। अगर आपका पीएफ कट रहा है तो नहीं, आप इसके लिए एलिजिबल नहीं है। लेकिन अगर आपके बच्चे हैं, मान लीजिए आप आपके बच्चे अठारह साल से बड़े हैं या आपके घर में आपकी वाइफ हैं जो नौकरी नहीं कर रही, उनका पीएफ नहीं कट रहा, तो आप उनके लिए इसे ज़रूर अप्लाई कीजिए, क्योंकि सभी लोग जिनका पीएफ नहीं कट रहा वो सभी लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों ये एक बहुत ही खास जानकारी है, इस योजना को आपको ज़रूर लेना चाहिए। ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है, आप इसे ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।